अगर आपके पास चावल बज गए हो तो आप उसे फेके ना मैं इस सुबर के चावल से ऐसा चिला बनाऊंगी इतना टेश्टी इतना मज़ेदार चलिए अब हम इसे बनाए इस चावल को हम हलका सा पाने डाल के इसका पेश्ट बना लेंगे यह मैंने चावल को पीस लिया है और यह उबला हुआ आलू है इसको मैं इसमें डालूँगी यह मैंने दो पोटी प्याज काट ली है पांच हरी मिर्च टमाटर धनिय के पत्ति अब मैं इसको इसमें डालूँगी यह जीरा है काला नमक नमक सौदा नुसार और अब हम इसको मिक्स करेंगे अब हम इसमें डालेंगे तीन चम्मच मैदा और अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे हमारा चाबल रेडी हो गया है यह हमारा तबा गरम कर लिए इसमें तेल लगाएंगे इसमें इस तरह से डालके पानी हाथ में लगाके इसको हम अपने हाथों से मीडियम आच में हम इसे तलेंगे तब हम इसे पल्टाएंगे हमारा चिला रेडी है यह हमारा बासी चाबल का चिला रेडी है और बहुत यमी है तो लाइक करिए सब्सक्राइब करिए अली है पादे ऊजडा बहुत उड़िए